नवश्कारा आप देखरे प्राइम में के न्यूशन सचका साथ सुबकी गबर राइबरेली सेरे राइबरेली किरांगर्सियों द्वारा जहाँ पर किसान पंचायत का हुआ आयोजन देखे आमने पुरी रिपोर्ट राइबरेली जिले के विकास करन दिये च्रेट की ग्राम पंचायत पूरे गोसाई मच्रेडी है में कॉंग्रिसी कारे करता हूं द्वारा एक किसान पंचायत का आईजन किया थ्यार किसान पंचायत में कई कॉंग्रिसी वक्ताओं ने अपने अपने विचार व्यक्त किया जि आज जवान जए किसान चौपाल कारकरम का आयोजन पूरे गोसाईं बलाग डी में किया गया जिसमें किसानों के विषय में चर्चा की गई जैसा कि आपने देखा कि 90 दिनों से किसान आंदोलन कर रहा है लेकिन प्रधान मंत्री जी वहां जाने के बज़ाए उनकी बातों को उनकी मांगों को सुनने के लिए भी तैयार नहीं हैं यहां तक कि लाठी चार्ज गोले छोड़े गए किसान परेसान हुए फिर भी उनकी सुध लेने कोई नहीं पहुंचा जैसा कि लागडाउन में आपने देखा किसानों के गेहूं के बीज में कीड़े पर गए गेहूं इतना सस्ता हो गया कि लोग अपनी बुवाई नहीं कर पाए हैं पैदल चले परे उखों मरें तब भी किसी ने ध्यान नहीं दिया इस सरकार से किसान इसना त्रस्त हो गया है युवा इतना परेशान बेरोजगार हो गया है कि लोग हतास और परेशान हैं इसलिए हमारी पार्टी ने किसान चौपाल का आवजन किया ये पूरे अमेठी में हो रहा है हम चाय की कीमत क्या है तो वो कहता है पांच रुपए उसी तरह राहुल जी प्रियंका जी कांग्रेस पार्टी का कहना है कि किसान भाईयों यहूं धान आलू आप पैदा करते हैं तो उसका रेट आप लगाईए व्यापारी नहीं लगाएगा तो हमारी सरकार आएगी तो किस अंदोलन को और तेज करेंगे पूरे देश में इसका पर्चम लह लाएंगे और किसानों के जी अपना पर्चे दीजी मैं स्पी सिंग डी विकास खंड का वरिष्ट कांग्रेसी पूर टीएसी मेंबर जैसा कि आज यह किसान अंदोलन में आप देखी रहे हैं कि कहीं न कही जो किसानों की लड़ाई है वो साधारन लड़ाई नहीं है किसान अपनी जमीन में जो फसलें बोता है वो लागत और उसका MSP जाने का जो डर है जिसे कहते हैं मिनमम सपोर्ट प्राइच नियुन्तम समर्थन मूले कांग्रेस ने सदयो स्वामी नाथन कमेटी की कि धान और गेहूं का रेट क्या है जैसे हमारी सरकार 36 गड़ में कांग्रेस सरकार भूपेज बगेल की जब से आई है 25 रूपए में किसानों का धान खरीदा जा रहा है तो कहीं न कहीं ये तीनों कानून भाजपा सरकार केवल उद्योग पतियों के लिए बना रही है अड जाहिर सी बात है जब अडानी अम्मानी ने लीज कांट्रेक्ट खेती सुरू करेंगे तो उनका अपना कानून रहेगा मुनाफ़ा खोरी के लिए वो फसलों का भंडारन करेंगे उसकी कोई सीमा नहीं है तो मेरा मानना है कि ये जो तीनों कानून है वो देश को पूरी तर जीवी कह रहे हैं यानि किसानों पे तोहमत लगा रहे हैं जो सरा सरा नया है तो हम लोग प्रियंका जी और रहुल जी के नेतत्त में किसानों के लिए इट से लेटिस्ट न्यूस देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही डेली अप्डेट पाने के लिए बैल आइकर को प्रेंगे